हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंकित और सभी स्वागत है आपका अपने चैनल स्टडी कुल में। आज है 25 सितंबर 2022 और आज के दिन से Current Affairs के जितने ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। वीडियो क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आज के Current Affairs की पीडीएफ फाइल आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आपको daily Current Affairs की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका ने किस देश से गैर नाटो सहयोगी का दर्जा छीन लिया है? तो अभी अमेरिका ने अफगानिस्तान से गैर नाटो सहयोगी का दर्जा छीन लिया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, अमेरिका ने 2012 में अफगानिस्तान को गैर नाटो सहयोगी नामित किया था, लेकिन अब अमेरिका ने अफगानिस्तान से गैर नाटो सहयोगी का दर्जा छीन लिया है। अब ये दर्जा अमेरिका ने छीना है। तो आप इस मैप में देखिए, ये है अमेरिका और ये है अमेरिका का फ्लैग। अमेरिका की राजधानी क्या है? Washington DC. अमेरिका की करेंसी क्या नाम है? अमेरिकी डॉलर। अमेरिका की राजभाषा क्या है? अंग्रेजी। अमेरिका की संसद क्या नाम है? कांग्रेस। और वर्तमान में अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है? Joe Biden. और वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है? कमला हैरिस। अच्छा, भारत और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? युद्ध अभ्यास, वज्र प्रहार, कोप इंडिया और टाइगर ट्रम्प। ये चार इंपॉर्टेंट डिफेंस एक्सरसाइज है जो कि भारत और अमेरिका के बीच में होती है, इनको आप याद रखिएगा। और यूएसए और कनाडा को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? तो 49 पैरेलल लाइन, इसको भी आप याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस डाइविंग सपोर्ट वेसल को लॉन्च किया है? तो अभी भारतीय नौसेना ने निस्तार और निपुण ये दो नाम के डाइविंग सपोर्ट वेसल को लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, और इन दोनों को विशाखापट्टनम में लॉन्च किया गया है। अब भारतीय नौसेना ने इसे लॉन्च किया है। तो भारतीय नौसेना की स्थापना कब हुई? 26 जनवरी 1950 में। भारतीय नौसेना का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली में। और वर्तमान में नौसेना प्रमुख कौन है? एडमिरल आर हरि कुमार। अच्छा, नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को। और भारतीय नौसेना का आदर्श वाक्य यानी मोटो क्या है? सानो वरुणा। और ये है भारतीय नौसेना का लोगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ईवी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्थापना के लिए हीरो मोटोकॉर्प ने किसके साथ समझौता किया है?
तो अभी इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्थापना के लिए हीरो मोटोकॉर्प ने एचपीसीएल के साथ समझौता किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। अब ये समझौता एचपीसीएल के साथ किया गया है। तो एचपीसीएल का फुल फॉर्म क्या होता है? Hindustan petroleum corporation limited. HPCL की स्थापना कब हुई? 1974 में। एचपीसीएल का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में। और वर्तमान में एचपीसीएल के सीएमडी कौन है? पुष्प कुमार जोशी। और एचपीसीएल की टैगलाइन क्या है? Delivering happiness at every step. और ये है एचपीसीएल का लोगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अडानी ग्रीन ने किस राज्य में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना शुरू की है? तो अभी मध्य प्रदेश में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना अडानी ग्रीन ने शुरू की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। अब ये परियोजना मध्य प्रदेश में शुरू की गई है। तो आप इस मैप में देखिए, ये है मध्य प्रदेश। अच्छा, मध्य प्रदेश गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश और राजस्थान, इन पांच राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल। मध्य प्रदेश का गठन कब हुआ? 1 नवंबर 1956 में। मध्य प्रदेश में लोकसभा की 29 सीटें हैं, राज्यसभा की 11 सीटें हैं और विधानसभा की 230 सीटें हैं और मध्य प्रदेश में कुल बावन जिले हैं। मध्य प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। राज्यपाल कौन है? मंगूभाई सी पटेल। और मुख्य न्यायाधीश कौन है? रवि मलिमठ। मध्य प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है दूधराज पक्षी, राजकीय वृक्ष है बरगद, राजकीय फल है आम और राजकीय खेल है मालखम। मध्य प्रदेश में कौन कौन से नेशनल पार्क है? कान्हा नेशनल पार्क है, पन्ना नेशनल पार्क है, माधव नेशनल पार्क है, संजय नेशनल पार्क है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क है, सतपुड़ा नेशनल पार्क है, पेंच नेशनल पार्क है और वन विहार भी है। और अभी चर्चा में रहा कूनो नेशनल पार्क, जहां पर आठ नए चीते लगाए हैं, वो भी मध्य प्रदेश में है, इसको आप याद रखिएगा। और मध्य प्रदेश में कौन कौन से फेमस डांस हैं? गणगौर, सैला, बधाई, कांडा और काठी। मध्य प्रदेश में कौन कौन सी लेक हैं? भोजताल, लोअर झील, मोती झील, शाहपुरा झील और साखिया झील है। तो इतनी जानकारी आप मध्य प्रदेश के बारे में याद रखें। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में भारत में 5G सेवाएं एक अक्टूबर को किसके द्वारा लॉन्च की जाएंगी? तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा भारत में 5G सेवाएं एक अक्टूबर को इंडिया मोबाइल कांग्रेस में लॉन्च की जाएंगी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। अच्छा दोस्तों, आप 5G, इस जी का फुल फॉर्म क्या होता है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2023 के पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो अभी दक्षिण अफ्रीका 2023 के पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। आप ये याद रखिएगा 2023 में ये पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन होगा जिसकी दक्षिण अफ्रीका अध्यक्षता करेगा। अब ब्रिक्स, तो ब्रिक्स का फुल फॉर्म क्या होता है? Brazil, Russia, India, China and South Africa. यहाँ पे एक नोट लिखा है कि पहले ये ब्रिक हुआ करता था, लेकिन 2010 में इसमें साउथ अफ्रीका जुड़ गया था, तब इसको ब्रिक्स कहा जाने लगा। ब्रिक्स की स्थापना कब हुई? 2006 में। ब्रिक्स का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ब्रिक्स टावर में। अच्छा, फर्स्ट शिखर सम्मेलन कब हुआ था? 16 जून 2009 में, और ये रूस के येकातेरिनबर्ग में हुआ था। सेकंड ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? ब्राज़ील में, और ये 15 अप्रैल 2010 में हुआ था। तीसरा शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? चीन में, और ये 14 अप्रैल 2011 में हुआ था। तेरहवां शिखर सम्मेलन ये भारत में हुआ था, इस ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा। और चौदहवां शिखर सम्मेलन ये 2022 में चीन में हुआ था, और जो अब पंद्रहवां होने जा रहा है वो साउथ अफ्रीका में हो रहा है। तो इतना आप ब्रिक्स के बारे में याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल बल्लेबाजी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो अभी मोहम्मद रिजवान ये आईसीसी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल बल्लेबाजी रैंकिंग में शीर्ष पर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, मोहम्मद रिजवान ये फर्स्ट नंबर पर आए, एडन मार्कराम ये सेकंड नंबर पर आए और सूर्य कुमार यादव ये तीसरे नंबर पर आए। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं मोहम्मद रिजवान और ये पाकिस्तान के हैं, और ये हैं एडन मार्कराम ये साउथ अफ्रीका के हैं, और अपने भारत के ये सूर्य कुमार यादव हैं जो कि तीसरे नंबर पर आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने लोक मंथन कार्यक्रम के तीसरे संस्करण का उद्घाटन कहाँ किया है? तो अभी गुवाहाटी में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने लोक मंथन कार्यक्रम के तीसरे संस्करण का उद्घाटन किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, ये लोक मंथन कार्यक्रम ये तीन दिवसीय आयोजन है और इसमें चर्चा, सेमिनार, सांस्कृतिक कार्यक्रम और प्रदर्शनी का आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने आईओ के संविधान में संशोधन के लिए किसे नियुक्त किया है? तो अभी जस्टिस एल नागेश्वर राव को सुप्रीम कोर्ट ने आईओए यानी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के संविधान में संशोधन के लिए नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं जस्टिस एल नागेश्वर राव और इन्हीं को सुप्रीम कोर्ट द्वारा आईओए के संविधान संशोधन के लिए नियुक्त किया गया है।
अब आईओए, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? अभी मैंने आपको बताया इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन। आईओए की स्थापना कब हुई? 1927 में। आईओए का मुख्यालय कहाँ पर है, यानी हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली में। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? आदिल सुमरीवाला। और वर्तमान में इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? राजीव मेहता। और ये है आईओए यानी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का लोगो। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मवेशी नियंत्रण विधेयक को वापस लेने का निर्णय लिया है? तो अभी गुजरात राज्य सरकार ने मवेशी नियंत्रण विधेयक को वापस लेने का निर्णय लिया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। दरअसल ये विधेयक गुजरात की विधानसभा में पाँच महीने पहले पारित किया गया था, लेकिन अब गुजरात राज्य सरकार ने इस मवेशी नियंत्रण विधेयक को वापस लेने का निर्णय लिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी को महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है? तो अभी आरईसी यानी रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड को महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। और इस दर्जे के साथ ही भारत के पास अब कुल बारह महारत्न कंपनियाँ हो गई हैं। अब आरईसी, तो इसका फुल फॉर्म मैंने आपको अभी बताया है, rural electrification corporation limited, Hindi में इसे ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड कहते हैं। आरईसी की स्थापना कब हुई? 25 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में। आरईसी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली में। और आरईसी के ओनर कौन है? Power finance corporation. और वर्तमान में आरईसी के सीएमडी कौन है? विवेक कुमार देवांगन। और ये है आरईसी का लोगो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में स्थित माउंट डोंग, यहाँ पे डोंग होगा, माउंट डोंग खांग पर आईटीबीपी का पर्वतारोहण दल चढ़ने वाला पहला दल बन गया है? तो अभी सिक्किम में स्थित माउंट डोंग खांग पर आईटीबीपी का पर्वतारोहण दल चलने वाला पहला दल बन गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, ये माउंट डोंग खांग उत्तरी सिक्किम की लाचेन घाटी में, किस घाटी में? लाचेन घाटी में। और ये लाचेन घाटी से 7250 मीटर की ऊंचाई पर है, तो ये आप ये याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय मूल की गृह मंत्री को महारानी एलिजाबेथ द्वितीय woman of the year award से सम्मानित किया गया है? तो अभी भारतीय मूल की गृह मंत्री सुएला ब्रेवरमैन को पहले महारानी एलिजाबेथ द्वितीय woman of the year award से सम्मानित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। आप इस इमेज में देखिए, ये हैं सुएला ब्रेवरमैन और ये ब्रिटेन की भारतीय मूल की गृह मंत्री है और इन्हीं को अभी महारानी एलिजाबेथ द्वितीय woman of the year award से सम्मानित किया गया है और इनको ये अवार्ड एशियन अचीवमेंट अवार्ड 2022 समारोह में दिया गया है। ये आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने एक e learning platform Bharat Vidya launch किया है? तो अभी वर्तमान में फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमण, इन्होंने e learning platform Bharat Vidya launch किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। और इस प्लेटफॉर्म में वेद विद्या, भारतीय दर्शन शास्त्र, संस्कृति शिक्षा, महाभारत के 18 पर्व, पुरातत्व और कालिदास और भाषा के मूल सिद्धांत पढ़ाए जाएंगे। और इसी प्लेटफॉर्म को, जो कि भारत विद्या नाम है इसका, इसको फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण ने लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण ने लॉन्च किया है। आप ध्यान रखिएगा, ये एजुकेशन से रिलेटेड है, तो आप कहीं एजुकेशन मिनिस्टर ना लगा देना, ये फाइनेंस मिनिस्टर ने लॉन्च किया है, तो आप पेपर में ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 15 है, हाल ही में मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो अभी भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा और उनकी वाइफ रितिका सजदेह को मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, उपयोग दोनों। आप इस इमेज में देखिए, ये है रोहित शर्मा और ये है उनकी वाइफ रितिका सजदेह और इन्हीं को मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। और अब बारी है लास्ट वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर की। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे पूछा था, हाल ही में महाराष्ट्र राज्य सरकार ने दौलताबाद किले का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? तो अभी महाराष्ट्र राज्य सरकार ने दौलताबाद किले का नाम देवगिरी किला रखने की घोषणा की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। और आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की संसद में राष्ट्रपति का कार्यकाल 5 वर्ष से बढ़ाकर 7 वर्ष करने का प्रस्ताव पारित किया गया है? ये हैं चार ऑप्शन। इन चारों ऑप्शन से जो भी राइट आंसर है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और इस क्वेश्चन का आंसर आप डिटेल में लिखिएगा, क्योंकि जिन क्वेश्चन का आंसर आप डिटेल में लिख देते हैं फिर आप उन्हें कभी नहीं भूलते हैं। और अब दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और अपने वीडियो को हर जगह शेयर करें। एजुकेशन ग्रुप वाले, अपने दोस्तों, भाई बहनों, सबके साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। और अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े तो वहाँ पर भी जुड़ जाइए, क्योंकि daily Current Affairs के क्विज मैं वहाँ पे पोस्ट करता हूँ, जिनको सॉल्व करके अपने daily Current Affairs को मजबूत कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिए, ताकि daily Current Affairs का वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए और आप daily Current Affairs के वीडियोस सबसे पहले देख पाएँ।